नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको कुर्ती के फ्रंट में एक neck design बनाकर दिखाएंगे और ये डिज़ाइन हम एक पट्टी से तैयार करेंगे। ये हमने मैचिंग पट्टी पलट रखी है, ये हमारी सीधी पट्टी है, आप इसे और एक पट्टी में भी पलट सकते हैं। ये हमारी एक पैर चौड़ी पट्टी है। अब सबसे पहले हम अपने नेक की कटिंग करेंगे। बुकरम का साइज़ हम आपको बता देते हैं। नौ इंच हमारी लंबाई है और नौ इंच ही हमारी चौड़ाई है। इसे ऐसे बीच से फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद इसकी कटिंग करेंगे। तो दोस्तों, अगर आपको नए नए डिज़ाइन और बहुत ही आसान आसान डिज़ाइन देखना पसंद है तो प्लीज़ हमारे चैनल Akshu Designs को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां जाकर देख सकते हैं। ये हमारा नया चैनल है, यहाँ पर हम बहुत ही आसान और नए नए डिज़ाइन की वीडियो डालते हैं, एक बार ज़रूर देखें। तो चलिए सबसे पहले हम अपने नेक की कटिंग करेंगे बुकरम के ऊपर। सबसे पहले ब्रॉडनेस का निशान लगाएंगे। हमारी ब्रॉडनेस है छः इंच, उसका आधा करने के बाद तीन इंच पर हम निशान लगाएंगे। डीपनेस हमारी रहेगी सात इंच। इसी प्रकार से तीन इंच पर हम ये निशान लगाएंगे और इन निशानों को आपस में ऐसे मिला देंगे। डार्क करने के बाद हम इस प्रकार से नीचे निशान उठा लेंगे और उठाने के बाद यहाँ पर डार्क करेंगे। अब हम यहाँ पर मार्क लगाएंगे, ये देखिए। और इसके बाद हमें यहाँ से डेढ़ इंच पर मार्क लगाना है चारों तरफ और इसके बाद इसकी कटिंग कर देंगे। और ये हमने अपने नेक की कटिंग कर ली है। अब हम कुर्ती के सेम कपड़े पर रखकर इसे चिपका लेंगे। और ये हमने अपने नेक को कपड़े के ऊपर चिपका लिया है और साथ ही आधा इंच कपड़ा बुकरम के ऊपर भी फोल्ड कर लिया है। अब हम इसमें सेंटर का कट लगाएंगे। यहाँ पर भी हम सेंटर निशान लगाएंगे और अब इसे अपनी कुर्ती पर रखकर अटैच करेंगे। तो सीधी तरफ हमें ये रखना है, ये हमारा सीधा भाग है कुर्ती का, ऐसे सेंटर में रखेंगे। यहाँ एक कच्ची सिलाई लगाएंगे, इससे हमारा नेक इधर उधर नहीं होगा। और उसके बाद बुकरम के बराबर बराबर सिलाई लगाएंगे।
थोड़ा कपड़ा छोड़कर अब हमें अंदर के भाग की कटिंग कर लेनी है और इसके बाद कट लगा देनी है गोलाई में और नोक में। अब हम इसे अंदर के साइड पलट लेंगे और पलटने के बाद प्रेस लगा लेंगे। इससे हमारा नेक अच्छी तरीके से जम जाएगा। प्रेस लगाकर हमने अपने नेक को जमा लिया है। अब हम यहाँ पर एक लेंस लगाएंगे। लेंस हमारी ऑप्शनल है, आप चाहे तो यहाँ पर लेंस लगा सकते हो और आप चाहे तो यहाँ पर सिर्फ मैचिंग कलर की पट्टी भी यूज़ कर सकते हो। तो अब हमें यहाँ पर एक लेंस ऐसे लगा देनी है और उसके ऊपर हम एक पट्टी भी लगा देंगे। एक पैर की दूरी पर हम इसे रखेंगे। हमारे जो ट्रायंगल हैं वो बाहर नज़र आएंगे इस प्रकार से, देखिए ऐसे। और अब हम यहाँ से यहाँ तक लगाते हुए चले जाएंगे। अब हम इसके दूसरी साइड में सिलाई लगाएंगे। ये हमने अपने नेक के ऊपर लेंस और पट्टी को एक साथ लगा दिया है। अब हम यहाँ पर पैटर्न तैयार करेंगे। तो ये देखिए, हमने सवा दो इंच चौड़ा और तेरह इंच लंबा यहाँ पर एक बुकरम का पीस कट किया हुआ है और इसके ऊपर हमने कपड़ा भी चिपका लिया है। ये हमारी सेम कुर्ती का कपड़ा है, हमने ये चिपका लिया है और चारों तरफ से इसकी कटिंग कर दी है। अब हम अपनी पट्टी लेंगे। तो सबसे पहले हमें अपने सेंटर का निशान लगा लेना है और ये हमने सेंटर निशान लगा दिया है। अब हम एक पट्टी लेंगे और अपने सेंटर में इस तरीके से रख लेंगे और इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। इसके बीच में हमें सिलाई नहीं लगानी है। अब हम अपनी पट्टी उठाएंगे और तीन इंच पर इसकी कटिंग करेंगे। ऐसे तीन तीन इंच पर हम अपनी सभी पट्टियों की कटिंग कर लेंगे और इस तरीके से अपनी पट्टी को, सिलाई हमारी अंदर हो, सीधी पट्टी हमें इस प्रकार से रखनी है।
ये देखिए, और जो दूसरी पट्टी होगी हमारी ऐसे यहाँ पर आ जाएगी। बिल्कुल मिलाकर हमें ये सभी पट्टी रख लेनी है। आप चाहे तो इनके ऊपर प्रेस लगाकर भी इन्हें इस तरीके से जमा सकते हैं। एक पट्टी हमारी इस साइड और एक पट्टी हमारी इस साइड, और हमें अपनी सभी पट्टी दोनों साइड लगा देनी है। ये देखिए, पहले इस साइड सिलाई लगाएंगे, फिर इस साइड, ये हमारी सभी पट्टी जम जाएंगी। ये हमने एक तरफ पट्टी लगा दी है, अब हम दूसरी साइड पट्टी लगाएंगे। इसी तरह पट्टी से पट्टी निकाल कर, और ये हमने अपने पैटर्न के ऊपर पट्टी लगाकर दोनों तरफ सिलाई लगा दी है और एक पट्टी इसमें बीच में आ गई है। अब हम सबसे पहले अपने नेक के ऊपर इसे इस प्रकार से रख लेंगे, बिल्कुल किनारे पर अपने नेक के, और इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। और ये हमने अपने पैटर्न को अटैच कर दिया है। अब यहाँ से हम अपनी लेस शुरू करेंगे। यहाँ पर घुमा लेंगे।
और फिर यहाँ कोने पर आकर भी घुमाएंगे ऐसे चुन्नट लगाकर, और लेंस को लगाते हुए ऊपर तक चले जाएंगे। और ये हमने अपनी लेंस को यहाँ पर लगा दिया है। अब हम इसके ऊपर एक पट्टी लगाएंगे जो हमने कुर्ती के सेम कलर की पलटी हुई है। ऐसे ये देखिए, ये हमारी ओरेप पट्टी है। जो हमारी ओरेप पट्टी है वो आसानी से गोलाई में घूम जाती है, सीधी पट्टी हमारी गोलाई में नहीं घूमती। आप यहाँ पर भी ओरेप पट्टी ही यूज़ कर सकते हैं। और पैटर्न के अंदर हमने सीधी पट्टी लगाई हुई है, आप चाहे तो इसे भी ओरेप पलट कर प्रेस लगाकर बैठा सकते हो। तो अब हम अपनी पट्टी यहाँ पर लगा देंगे। और ये हमने अपने पैटर्न के ऊपर भी पट्टी लगा दी है और इसके दोनों तरफ सिलाई लगाकर इसे अटैच कर दिया है। और इसी के साथ हमारा डिज़ाइन बनकर कंप्लीट हो गया है। तो दोस्तों हमारा डिज़ाइन आपको कैसा लगा ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। नमस्कार।